आज मैं आपके साथ पुलाव की ऐसी रेसिपी शेयर करूँगी जिसे खाकर आपको मज़ा ही आ जाएगा, आप इसे बार बार बनाना चाहोगे। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ अपने किचन में और मैंने यहाँ पे ले लिए हैं चावल। तो मैंने डेढ़ कप चावल लिए हैं और उन्हें धो के मैंने आधे घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ दिया था। चावल अच्छे से भीग गए हैं। चलिए अब एक पतीली में ले लेते हैं पानी। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन ग्लास जितना पानी ले लिया है और पानी को मैंने उबलने के लिए रख लिया है। पानी जब तक उबल रहा है तब तक हम थोड़ी सी सब्जियाँ काट लेते हैं, क्योंकि आज जो पुलाव हम बनाने वाले हैं वो वेज पुलाव है, तो इसमें बहुत सारी सब्जियाँ जाएंगी। तो आपके घर में जितनी भी सब्जियाँ अवेलेबल है आप ले सकते हो, आपको जो सब्जियाँ पसंद है वो भी आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक आलू, दो प्याज लिए हैं मैंने, एक गाजर लिया है और एक लिया है कैप्सिकम। और इस तरह इन्हें मैंने मीडियम पीसेस में कट कर लिया है। आप अपने हिसाब से सब्जियाँ कट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आलू को हम थोड़ा सा पतला और थोड़ा सा स्मॉल साइज़ में कट करेंगे ताकि आलू फटाफट से पक जाए। बाकी सब्जियाँ पकने में इतना टाइम नहीं लगता है, लेकिन आलू को पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। तो आलू को हम इस तरह कट करेंगे ताकि ये फटाफट से पक जाए। चलिए आलू को भी मैंने कट कर लिया है और अब ले लेते हैं आलू को एक बोल में और अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो आलू को मैंने दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है। यहाँ पे हमारा पानी भी अच्छे से बॉईल हो गया है, तो पानी में डाल देते हैं चावल। पानी में अच्छा सा उबाला है उसके बाद ही इसके अंदर चावल ऐड करेंगे। अगर आप पहले से ही ऐड कर दोगे तो चावल नीचे से चिपक सकते हैं। अब पानी में डाल देते हैं दो से तीन चम्मच भर के तेल। तेल डालने से क्या होगा, चावल हमारे एकदम अच्छे से खिले खिले बनेंगे। अब यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दस से बारह काजू और काजू को इस तरह मैंने खोल लिया है, मतलब कि इसे दो दो पार्ट में मैंने इसे डिवाइड कर लिया है। मैंने यहाँ पे कॉर्न भी लिए हैं, इसे मैंने पहले से ही बॉईल करके रख दिया था, तो मैंने एक मुट्ठी भर के स्वीट कॉर्न ले लिए हैं। और यहाँ पे मैंने ले लिया है पनीर और पनीर को भी मैंने मीडियम पीसेस में कट कर लिया है। यहाँ पे चावल देख लेते हैं, तो चावल को हमें एकदम से नहीं पकाना है, मतलब कि इसे हमें सेवेंटी से एटी परसेंट पकाना है। थोड़ा सा हम इसे कच्चा रखेंगे, क्योंकि चावल को हम एकदम पका लेंगे तो हमारा पुलाव जब हम मिक्स करेंगे तब चावल टूट सकते हैं। तो इसे थोड़ा सा हमें कच्चा रखना है, क्योंकि पुलाव थोड़ा सा कच्चा ही अच्छा लगता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही। चलिए यहाँ पे मैं निकाल लेती हूँ बड़ा सा पैन। तो ये पैन मैंने बहुत टाइम से यूज़ नहीं किया है और इसका जो लीड है, इसका जो ढक्कन है वो एकदम एयर टाइट है। तो ऐसे पैन की मुझे ज़रूरत थी तो मैंने ये वाला पैन निकाला है। अब पैन के अंदर डाल देंगे दो चम्मच भर के घी और एक चम्मच भर के तेल। तो सबसे पहले हम काजू को इसके अंदर फ्राई कर लेंगे। तो काजू हमारे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक इसे फ्राई कर लेना है। और अब डाल देंगे पनीर। तो पनीर को भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो पनीर को भी मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं।
तो काजू और पनीर को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब डाल देंगे आलू और आलू के ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि आलू को पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा तो नमक डालेंगे तो फटाफट से पक जाएँगे। तो आलू को मैंने पकने के लिए रख दिया है और उसके ऊपर ढक्कन लगा दिया है और मीडियम फ्लेम पे मतलब कि लो फ्लेम पे उसे मैंने पकने के लिए छोड़ दिया है। अब ले लेते हैं थोड़े से खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक तेज पत्ता, दालचीनी का एक छोटा टुकड़ा, दो लौंग, एक लाल सूखी मिर्च और एक मैंने ले ली है बड़ी इलायची। चलिए यहाँ पे आलू भी हमारे अच्छे से पक गए हैं, लेकिन आलू को हम तुरंत नहीं निकालेंगे, आलू को हम थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने देंगे, उसके बाद हम निकाल लेंगे। चलिए अब पैन में मैंने फिर से थोड़ा सा घी ऐड किया है, तकरीबन दो चम्मच जितना, और सारे खड़े मसाले डाल दिए हैं। और अब डाल देंगे प्याज। प्याज को हमें थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है और थोड़ी सी प्याज हम निकाल लेंगे, थोड़ी सी रहने देंगे। और अब पैन में डाल देंगे सारी सब्जियाँ जो हमने कट करके रखी थी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा नमक ताकि सब्जियाँ भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ, फटाफट से सॉफ्ट हो जाएँ। चलिए अब इसे मिक्स करके दो से तीन मिनट हम ढककर पका लेंगे। तो दो से तीन मिनट में ये सारी सब्जियाँ अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँगी, अच्छे से पक जाएँगी। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है पनीर का मसाला, मतलब कि जो रेडीमेड मसाला मिलता है शाही पनीर वाला, वो मैंने ले लिया है। दो से तीन चम्मच भर के हम शाही पनीर मसाला इसके अंदर ऐड करेंगे और एक से दो चम्मच भर के हम डाल देंगे मलाई। तो ये घर की मलाई है जो दूध के ऊपर आती है, अगर आप चाहो तो फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हो। और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसके अंदर डाल देंगे चावल और ऊपर से डालेंगे चावल के हिसाब का थोड़ा सा नमक, क्योंकि चावल में हमने नमक ऐड नहीं किया था। और अब ये जो फ्राई की थी हमने सब्जियाँ, वो थोड़ी सी डालेंगे, थोड़ी सी बचा लेंगे ऊपर से गार्निशिंग के लिए और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लास्ट में हम डाल देंगे फ्राई की हुई सब्जियाँ जो बचा के हमने रखी थी। तो ये लीजिए, पुलाव हमारा एकदम रेडी है। आप इसे ऐसे ही खा सकते हो, ये टेस्ट पे बहुत ही बढ़िया लगता है। लेकिन इसका टेस्ट आपको अगर ज़्यादा बढ़ाना है तो आप इसके अंदर एक स्मोकी फ्लेवर दे सकते हो। तो यहाँ पे मैं इसे स्मोकी फ्लेवर दे रही हूँ। तो मैंने एक कोयला गर्म कर लिया है और पुलाव के बीच में एक कटोरी रखी, उसके अंदर कोयला रख के ऊपर से मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है। तो ये देखिए, इसके अंदर बढ़िया सा स्मोक आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एयर टाइट ढक्कन इसके ऊपर लगा दिया है ताकि स्मोक बाहर ना निकले और पुलाव में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाए। चलिए पुलाव के साथ खाने के लिए बना लेते हैं इंस्टेंट रायता। तो हम गुजराती में इसे वघारेला दही बोलते हैं। दही को हम वघार लगा देंगे, मतलब कि उसमें छोक लगाएँगे। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच कली लहसुन ले लिया है, उसमें एक चम्मच मिर्च और आधा चम्मच नमक डाल के मैंने इसे कूट लिया है। और अब एक पतीली में ले लेंगे एक चम्मच तेल। तेल गर्म होते ही उसमें डाल देंगे राई, ज़ीरा, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर और तुरंत ही डाल देंगे लहसुन की चटनी जो हमने अभी रेडी करी थी। और अब इसे हमें एकदम लो फ्लेम पे एक से दो मिनट पका लेना है। अब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर लेना है। उसके बाद इसके अंदर डाल देंगे दही। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप जितना दही लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं लेंगे, मीडियम खट्टा लेंगे। चलिए यहाँ पे हमारा पुलाव भी एकदम रेडी है और उसके ऊपर डाल देंगे धनिया पत्ती और इसे सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा पुलाव एकदम रेडी है, टेस्ट में बहुत ही बढ़िया है, फटाफट से बन भी जाता है। तो आप इसे लंच या फिर डिनर में भी खा सकते हो। तो आपको आज की रेसिपी कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।